Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है jrtutorials। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का लेक्चर वीडियो लेकर आ चुका हूं, जिसमें हम आज के दिन बात करने वाले हैं हमारे एट्थ स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का, जो हमारा लास्ट चैप्टर चल रहा है दोस्तों, जिसका नाम है formation of the state of Maharashtra, यानी कि जो महाराष्ट्र स्टेट है ना दोस्तों, एक्चुअल में ये बना कैसे, क्योंकि ऐसा कोई स्टेट नहीं था पहले महाराष्ट्र नाम का आजादी होने के पहले, ठीक है ना। तो ये स्टेट का फॉर्मेशन कैसे हुआ, कौन-कौन से लोग इसमें शामिल थे ये स्टेट बनाने के पीछे, एंड क्या-क्या तरीके से अपनाया गया इसको स्टेट बनाने के लिए, तो वो सब चीज इस चैप्टर में हमने पढ़ा था। और ऑलरेडी हमने एक लेक्चर, इसके पहले का लेक्चर नंबर वन हमने देखा था, जिसमें लोकमान्य तिलक के बारे में हमने पढ़ा कि किस प्रकार उन्होंने मराठी स्पीकिंग पीपल का एक रीजन अलग से बनाने की कोशिश की और उन्होंने एक प्रस्ताव पास किया था जो कि आज़ादी के बहुत पहले था, लेकिन उस वक्त हमारे लिए जो सबसे अहम मुद्दा था वो हमारे देश की आज़ादी थी, ना कि स्टेट्स की, ठीक है। तो इसीलिए बहुत सारे चीज़ों होने के बाद आ, ये चीज़ें थोड़ी सी साइड हो गई, लेकिन धीरे धीरे कई सारे ऐसे लोग सामने आए और वो क्या था, ये सभी चीज़ आज के इस लेक्चर नंबर टू में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जो कि क्या-क्या कमीशन बनाया गया ये हम लोग देखेंगे। तो आप लोग से बस एक ही रिक्वेस्ट है, हमारे वीडियोस हम डेली बेसिस पे मेहनत करके अपलोड कर रहे हैं यार, तो प्लीज़ उस चीज़ को यार मतलब सपोर्ट करो। हम आपके लिए डेली बेसिस पे मेहनत करके वीडियो बना रहे हैं, तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा देखो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, बस इतना ही मैं बोलूंगा, ठीक है ना दोस्तों। और बाकी चीज़ें पहले से ही प्रेजेंट है, हमारा सिलेबस पूरा पहले से ही कंप्लीटेड है, please check it out our YouTube channel, playlist के अंदर देख सकते हो, वीडियो सेक्शन स्क्रॉल करके देख सकते हो, जो भी टॉपिक चाहिए सर्च करके देख सकते हो, ठीक है। साथ में हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, उसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीजें क्वेश्चंस के फॉर्म में, पीडीएफ के फॉर्म में हम दे देते हैं। तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, link is given in the description box. Also follow me on Instagram and Twitter if you want to, ठीक है। चलो, formation of state of Maharashtra में आज हम लोग बात करने वाले हैं जेवीपी कमीशन। क्या है ये जेवीपी कमीशन, क्या है? जैसे कि आप जानते हैं, इसके पहले एक डार कमीशन बनाया गया था, एसके डार, ठीक है ना, एक व्यक्ति थे, ठीक है, तो उनको यहाँ पे आ, कमीशन बनाया गया था और ये आ, लोगों का सजेशन था वहां पे और डिमांड भी थी कि किस प्रकार जो अलग-अलग रीजन्स होते हैं, जो अलग-अलग कैपेबिलिटी के हिसाब से स्पीक करते हैं, उनके हिसाब से रीजन्स को अलग किया जाए। तो उसमें से एक मानना था कि मराठी स्पीकिंग जहां जहां है वहां का रीजन को एक साथ मिलके एक कंसीडर कर दिया जाए स्टेट को और उसका नाम महाराष्ट्र रख दिया जाए। तो ये प्रस्ताव जो पास हुआ तो कई सारे लोग इसका सपोर्ट में थे, लेकिन कुछ लोग को ये चीज़ समझ में नहीं आ रही थी, that's why वो जो प्रॉब्लम था वो अनसॉल्व रह गया, यानी सॉल्यूशन नहीं हुआ। तो उसके लिए यहाँ पे एक और कमीशन बनाया गया, एक और एक तरीके से मीटिंग कंडक्ट कराई गई और इसमें जो जेवीपी आपको नाम जो रखा गया है, ठीक है, तो उस टाइम पे क्या हो गया था कि जे का मतलब एक्चुअल में होता है पंडित जवाहरलाल नेहरू। ये आप जानते होंगे, हमारे Pandit Jawaharlal Nehru was the first prime minister of India, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू जो थे, जे का मतलब ये हो गया। उसके अलावा जो वी दिख रहा है आपको, हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, तो वी का मतलब है सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है ना, सरदार वल्लभ भाई पटेल। एंड लास्ट में आपको जो पी दिख रहा है, इसमें एक व्यक्ति है जिसका नाम है दोस्तों पट्टाभिशास्त्रम बहुत डिफिकल्ट नाम है दोस्तों, पट्टाभी सीतारमैया। देखो ये एक बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नाम है, तो आप लोग इसको नाम याद रख लेना, पट्टाभी पट्टाभी सीतारमैया, ठीक है। तो ये जो तीन लोग थे इनकी एक पैनल, एक एक तरीके से बोलते हैं ना तीन की तिकड़ी, जैसे हम लोग कोर्ट में जाते हैं तो कोर्ट के बहुत सारे जजेस के मेंबर्स पैनल्स बैठते हैं, जूरीज बैठते हैं, वैसे इनकी ये तीनों की J Jawaharlal Nehru, Vallabh Bhai Patel and P for Pattabhi Sitaramayya, इनके तीनों को मिला के क्या बनाया गया था दोस्तों, यहाँ पे जेवीपी ज्वाइंट कमीशन बनाया गया था। और इसमें लोगों को यह बताया गया था कि आप जो भी अपना डिमांड रखना चाहते हो रिगार्डिंग द रीजन्स, कैसे हम लोग को रखना है, वो सभी चीज़ इसमें डिस्कस की जाएगी। तो यहाँ पे क्या हो गया कि जो रिपोर्टेड जो थे बहुत सारे अलग अलग लोग लिंग्विस्टिक के आधार पे, यानी लैंग्वेज के आधार पे रीजन्स को डिवाइड करना और स्टेट डिक्लेयर करना, ये सभी चीज़ें चल रही थी। तो ये टाइम पे क्या हो गया कि जो कांग्रेस थी ना उस टाइप की, जो मतलब जो सबसे ज़्यादा मुख्य बड़ी पार्टी थी जो कांग्रेस, तो ये सब चीज़ की वो समर्थन में थी, यानी कि वो ये चाह रही थी कहीं ना कहीं कि चलो ये हम जो लोगों की डिमांड है वो फुलफिल कर देंगे, यानी कि कोई परेशानी वाली बात नहीं है, बहुत अच्छी तरीके से ये सोच जो है अच्छी तरीके से हो जाएगी। तो महाराष्ट्र के लिए बहुत सारे लोगों ने क्या किया, अच्छा एक रिस्पॉन्स दिया, और बहुत सारे ऐसे भी लोग थे जिनको ये मामला समझ में नहीं आ रहा था, तो उन्होंने विरोध भी किया। तो इस प्रकार से चीजें हो रही थी। और वही टाइम पे यहाँ पे जो सेनापति बापत जो थे, एक व्यक्ति थे, उन्होंने रैलीज ऑर्गेनाइज की थी लोगों को जागरूक बनाने के लिए, लोगों को बताने के लिए कि यार ये सब चीजें हो रहा है, आप लोग भी इसमें पार्टिसिपेट करो, आप लोग भी अपना राय और सजेशन जो भी है वो दो, ठीक है ना। तो एक व्यक्ति थे जिनका नाम था आचार्य आत्रे, ठीक है ना, वो उन्होंने मुंबई का नॉर्मली खास करके संयुक्त महाराष्ट्र का एक रिजोल्यूशन प्रस्ताव बोलते हैं ना हम लोग, वो पास किया कि मुंबई जो जगह है ना वहां पे भी कई सारे ऐसे लोग हैं जो मराठी स्पीकिंग करते हैं, दैट्स वाई मुंबई को भी ना महाराष्ट्र के अंदर ही लिया जाए, यानी कि एक रीजन जो बनाया जा रहा है, जो स्टेट अलग से बनाया जा रहा है उसको लिया जाए। एंड ये जो चीजें हैं नॉर्मली उसमें एक वोटिंग नॉर्मली तौर पर कराई गई थी, नॉर्मली उसमें से लगभग पचास में से पैंतीस वोट्स पड़े थे कि हाँ बिल्कुल सही बात है, फिफ्टी में से लगभग कितने वोट, थर्टी फाइव वोट जो थे वो फेवर में थे कि हाँ मुंबई को भी किसमें कंसीडर किया जाएगा, महाराष्ट्र में कंसीडर किया जाएगा। और इसीलिए यहाँ पे एक टाइम होने के बाद आज देख सकते हो आज मुंबई हमारे महाराष्ट्र का हिस्सा है, नहीं तो नॉर्मली उस टाइम पे अगर ऐसा नहीं होता तो शायद मुंबई एक अलग से स्टेट होता या फिर मुंबई एक अलग ही चीज़ होता, ठीक है ना। लेकिन आज मुंबई हमारे महाराष्ट्र का एक पार्ट है, ना सिर्फ एक पार्ट है बल्कि हमारे महाराष्ट्र का कैपिटल माना जाता है, ठीक है ना। तो ये सब चीजें हो पा रही थी। उसके बाद और भी बहुत सारे कमीशंस बनाए गए, उसमें से एक था दोस्तों commission for reconstruction of states. जो भी अलग अलग स्टेट्स थे उनको कैसे रिकंस्ट्रक्शन करना है तो उसके लिए भी कमीशन बनाया गया, that is commission for reconstruction of states, ठीक है। ध्यान से देखो इसको, स्टेट्स के रिकंस्ट्रक्शन के लिए यहाँ पे कमीशन तैयार किया गया। तो अब यहाँ पे क्या हो गया कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो थी उस टाइम पे, तो उन्होंने बहुत बार ये सब चीजें सोचा कि यार ये जो चीजें हो रही है, जो डिमांड हो रही है कि लिंग्विस्टिक चीज़ों के आधार पे, यानी लैंग्वेज के आधार पे रीजन्स को कंसीडर करके स्टेट बनाया जाएगा। तो ये सब चीज़ों जो था तो उसको एक सुलझाने के लिए, वो मामले को सॉल्व करने के लिए उन्होंने कमीशन ही बना दिया कि चलो भाई कुछ कमेटी बना देते, कुछ मेंबर्स वहां पे असाइन कर देते हैं और वो लोग इस चीज़ की जिम्मेदारी ले लेंगे। तो उस टाइम पे क्या हो गया कि लगभग 29 दिसंबर 1953 की बात है, आफ्टर द इंडिपेंडेंस, ठीक है, 29 दिसंबर 1953 की बात है। और इस दौरान क्या हो गया कि जब गवर्नमेंट ने कुछ लोगों को कमेटी यहां पे बना दी तो under the chairmanship of justice Fazal Ali, कौन थे जस्टिस उस टाइम पे, यानी जज कौन थे, फजल अली, ठीक है, फजल अली जस्टिस जो थे उस टाइम के, वहां पे उनके अंडर में ये कमीशन का नेतृत्व किया गया। एंड ये कमीशन में नॉर्मली क्या प्रेजेंट किया गया, 10 अक्टूबर 1955 को प्रपोज किया गया कि ये जो मुंबई स्टेट है ना, इसको हम लोग नॉर्मली कंसीडर करेंगे, ठीक है ना। और ये जो बाईलिंगुअल बोलते हैं ना हम लोग, मतलब अलग अलग भाषा के लोग हैं मुंबई में, तो बाईलिंगुअल मतलब दो तरफा लैंग्वेज वाले मुंबई स्टेट को हम लोग कंसीडर करेंगे। इस प्रकार की चीजें इस कमीशन के अंदर, स्टेट्स के अंदर वो होने लगी मुंबई को लेके। फिर आया नागपुर पैक्ट। तो नागपुर में क्या हुआ, ठीक है, नागपुर पैक्ट में लोगों ने क्या अग्रीमेंट किया, क्या चीजें हुई, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो नागपुर जो शहर तो नॉर्मली है, जैसे कि आप जानते हैं कि उसके आसपास जो बहुत सारे रीजन्स थे एक जमाने में, यानी बहुत पहले की बात है, उस टाइम पे काफी ज्यादा मराठी स्पीकिंग जो पीपल है वो रहते थे वहां पे। And that's why people also wanted that कि इसको हम लोग स्टेट जब बनेगा तो स्टेट में हम लोग महाराष्ट्र स्टेट को महाराष्ट्र स्टेट में कंसीडर किया जाएगा। तो इस प्रकार से चीजें होने लगी, ठीक है ना। तो नागपुर भी नॉर्मली उसमें कंसीडर किया जाएगा। तो एक पैक्ट यानी कि एक एग्रीमेंट साइन होने लगा 1953 में नागपुर पैक्ट करके, कि नागपुर को भी कंसीडर किया जाएगा हमारे महाराष्ट्र में। और यही पैक्ट के अकॉर्डिंग, ये जो एग्रीमेंट था इसके अकॉर्डिंगली अगर हम बात करें कि जो संयुक्त महाराष्ट्र जो मूवमेंट है, यानी एक आंदोलन समझ लो, एक संयुक्त महाराष्ट्र यानी कि महाराष्ट्र को सब एक साथ करना है, यूनिफाइड करना है, सबको एक साथ मिलकर चलना है। तो इसमें नॉर्मली बहुत सारे अलग अलग जो हिस्से आते हैं ना महाराष्ट्र के, जैसे कि अगर एग्जांपल के तौर पे बात करें कि वेस्टर्न महाराष्ट्र हो गया और साथ ही में जो विदर्भ है मराठवाड़ा में आता है, ये सभी को इकट्ठा एक साथ करके इसमें शामिल किया जाएगा, महाराष्ट्र में शामिल किया जाएगा। तो ये सब चीजें होने लगा। और 1956 में क्या हो गया कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया था 1950 में, उसमें एक आर्टिकल है, एक कॉन्स्टिट्यूशन, एक संविधान है थ्री सेवेंटी वन टू, ठीक है ना। तो थ्री सेवेंटी वन टू इसके अकॉर्डिंगली बात करें तो इसमें नागपुर पैक्ट में क्या होने लगा कि एक एक अश्योरेंस दिया गया, ठीक है ना, एक अश्योरेंस दिया गया ताकि जितने भी प्रोविजंस जो लोग रहेंगे वहां पे उनको यहाँ पे फाइनेंशियल चीज़ें को सपोर्ट मिलेगी, फाइनेंस मिलेगा यहाँ पे, और साथ ही में कुछ एजुकेशनल वोकेशनल एजुकेशन मिलेगा। फिर जो स्टेट और गवर्नमेंट की जो सर्विस रहेगी वो उनको मिलेगी। एंड साथ में कई सारे ऐसे पॉपुलेशंस के रिलेटेड जो चीज़ें होती है ना यहाँ पे वो करवाए जाएंगे। और साथ में एक साल में असेंबली सेशन करवाया जाएगा नागपुर में, ऐसा यहाँ पे एक अग्रीमेंट के तौर पे पास किया गया। यानी कि आप देख सकते हो कि हमारा जो सेशन होता है पार्लियामेंट्री हाउस नॉर्मली नागपुर में भी करवाया जाता है। इस प्रकार से असेंबली सेक्शन जो होता है नॉर्मली state board, स्टेट का, पूरे स्टेट का, वो नागपुर में भी करवाया जाता है। इस प्रकार से जो डिमांड थी वो यहाँ पे फुलफिल करा गया।
ओके, अब एक और चीज यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे जो कि है दोस्तों कि जो मराठी स्पीकिंग पीपल थी जो महाराष्ट्र फॉर्म करना चाहते थे एंड लोग इसमें शामिल होना चाहते थे, तो वो बहुत ज़्यादा एक स्ट्रगल था। और सबसे पहले मुंबई को लेकर यहाँ पे स्ट्रगल होने लगा कि बहुत सारे ऐसे लोग थे जो सपोर्ट नहीं कर रहे थे, लेकिन काफ़ी सारे लोग जो थे वो यहाँ पे फॉर्मेशन चाहते थे। तो नॉर्मली क्या आ गया, एक बहुत बड़ा मीटिंग जो था कामगार मैदान जो कि मुंबई में है, मुंबई में कामगार मैदान है, वहाँ पर एक बहुत बड़ा मीटिंग हो गया। और उस टाइम पर जो शंकर राव थे, शंकर राव देव जो थे, उन्होंने क्या कहा था कि हम लोग एक अपोज करेंगे कि कुछ लोग ऐसा चाहते हैं कि मुंबई को सेपरेट कर दे महाराष्ट्र से, लेकिन हम इस चीज के खिलाफ है, हम इस चीज को अपोज करेंगे, ऐसा उन्होंने वहां पे करा था। और जब तक हमारे सांसों में दम है, यानी कि जब तक मेरे पास लास्ट ब्रेथ है, तब तक मैं इसको अपोज करूंगा कि हम मुंबई को अलग होने नहीं देंगे, Mumbai will be the part of the Maharashtra only, ऐसा यहां पे उन्होंने कहा था। एंड इस चीज के लिए ना काफी सारे वुमेन्स यानी कि जो औरतें थी, जो फीमेल्स थी, उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था इस मूवमेंट के अंदर, इन इन मीटिंग्स के अंदर, एंड उन्होंने भी अपनी जो सजेशंस थी वो व्यक्त की थी। ऐसे कई सारे जो फीमेल्स थे, सुनीता बाई गोरे हो गए, ठीक है, दुर्गा भागवत हो गए, ठीक है ना, सुल्ताना जोहरी हो गए, कमलाताई मोरे हो गए, ये ऐसे महान महान वुमेन्स जो थे वो इसमें पार्टिसिपेट किया था। और फाइनली सात नवंबर के उस टाइम पे, नाइनटीन सेवन नवंबर, सात नवंबर के दिन यहाँ पे 1955 के दिन क्या हो गया कि वहां पे बहुत सारे मीटिंग्स जो हुए, लेबर्स लोग खासकर जो कामगार लोग होते थे, क्योंकि उस टाइम पे मजदूर लोग काफी ज्यादा हुआ करते थे, उस टाइम पे जो काफी ज्यादा कामगार मजदूर लोग हुआ करते थे उस टाइम पे, तो उनके जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, जैसे कि आ, किसान लोग का एक फार्म ऑर्गेनाइजेशन होता है, वैसे लेबर का लेबर यूनियन होता है, लेबर ऑर्गेनाइजेशन होता है, प्रजा सोशलिस्ट होती है, सोशलिस्ट वर्कर होते हैं, पीजेंट्स होते हैं, ये जितने भी कामगार लोग होते हैं सब एक साथ मिलकर यहाँ पे पॉलिटिकल जो चीजें हो रही थी, पॉलिटिकल पार्टीज भी थी उस टाइम पे यहाँ पे मीटिंग करवा रहे थे और ये सब चीज फैसला लिया जा रहा था। तो उस टाइम पे जो कॉमरेड थे श्रीपद अमृत डांगे, उन्होंने इस चीज के ऊपर प्रिसाइड किया था। और एस एम जोशी, उन्होंने एक रिजोल्यूशन पास किया गया था संयुक्त महाराष्ट्र के लिए कि मुंबई एंड विदर्भ जो रहेगा वो भी महाराष्ट्र का पार्ट रहेगा, ऐसा उन्होंने एक रिजोल्यूशन पास करने के लिए दिया था। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि यार ये चीज आपको बहुत अच्छे से, बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। And last but not the least, यहाँ पे एक टॉपिक है जिसका नाम है बिगिनिंग ऑफ एक्चुअल कंफ्लिक्ट, यानी कि कुछ कंफ्लिक्ट वहां से शुरू हो गए, कुछ लड़ाई या कुछ मतभेद शुरू हो गए, तो वो क्या थे, कंफ्लिक्ट क्या क्या चीजें हुआ, ठीक है ना, कैसे संयुक्त महाराष्ट्र समिति की फॉर्मेशन की गई, ये सभी चीज टॉपिक्स जो है हमें पढ़ने हैं, लेकिन हम इसको आज नहीं पढ़ेंगे, हम इसको लेकर आएंगे आपके लिए लेक्चर नंबर थ्री में। तो आप लोग कंटिन्यूस बस देख लेना इस टॉपिक को, कंटिन्यूस वे में चैप्टर को कनेक्ट करते जाना और आपका ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा और आपका सिलेबस भी इसी के साथ कंप्लीट हो जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं पर स्टॉप करता हूं मैं। उम्मीद करता हूं कि ये जो टॉपिक्स थे ज्वाइंट जो जेवीपी यानी जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टा सीतारामैया जो कमीशन था वो क्या था, कैसे वोट्स पड़े, ठीक है ना, और रिकंस्ट्रक्शन स्टेट्स का कैसे किया गया, इसमें कौन से जज शामिल थे, ये सब कुछ चीजें जो है मैंने लिख दिया यहाँ पे, वो भी आपको याद रख लेना है। एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनेंगे, आप लोग बस पढ़ाई करते रहना कंटिन्यूअसली, हमारे वीडियोस देख के कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर कर लेना एंड तुरंत जाके पढ़ाई कर लेना, तो आपका पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू लेक्चर में, तो आप लोग बस बने रहना।
और साथ ही में वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज़ हमें कमेंट करते रहना। वीडियो पसंद आया है दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, अच्छे से लाइक करो क्योंकि मोटिवेशन हमें मिलते रहे, तो प्लीज़ लाइक कर देना। और हमारे इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो जरूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लोगों को शेयर जरूर से करना क्योंकि लोगों को पता ही नहीं चलता कि हम इनके लिए कई सारे टाइप्स के वीडियोस बनाते हैं, तो please share to the maximum people. और फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.